है गाइस वेलकम टो और चानल माइनम इस अपसर एंड यूटूब चानल तो गाइस आज किस वीडियो के इंदर हम बात करेंगे इंस्टाग्राम के अमेजिंग निव फीचर के बारे में या फिर आप इसको हिडन अपडेट भी बोल सकते हैं जो काफी जादा आपको बाकी फ ज़रूर देखना अगर आप चैनल के उपर नए है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर देना तो यहाँ पर मैं चलता हूँ सबसे पहले अपने इंबॉक्स के अंदर यहाँ पर अभी मेरा की अकाउंट है जिसका नाम है टेकनो अपसर और दूसरी के बाद जैसी मैं इसके इंबॉक्स के अंदर जाता हूँ तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर यू आर बोथ इन दे चाट बता रहा है और मेरा जो प्रोफाइल है वो यहाँ पर ब्लिंक हो रहा है और दूसरे तरप जिस मोबैल से मैं आया हूँ यहाँ पर आप देख सकत करेंगे तो यह यहाँ पर हमारी वीडियो को रिकॉर्ट करना स्टार्ट करेंगा और यहाँ पर हमारी वीडियो काल स्टार्ट हो जाएंगी अब देखो यहाँ पर यह चीज इंपॉर्टन नहीं है जो मैंने अभी आपको बताया बलके यहाँ पर इंपॉर्टन यह चीज ह तो यह हमें बताएगा कि अभी इस टाइम में वो बंदा आपके conversation के अंदर enter किया हुआ है तो इससे आपको यह idea हो जाएगा कि अभी वो अगर online है या फिर अगर वो active है तो आप ही के साथ बात कर रहा है बलके और किसी के साथ नहीं कर रहा है चाहिए वो अगर आपके message का answer दे रहा हो या फिर ना दे रहा हो उसके अलावा अगर मैं यहाँ पर एक conversation को back करता हूँ तो guys back करने के बाद ही हमें बताता है कि active now मतलब कि अभी अकाउंट activate है चल रहा है अभी यहाँ पर यह किसी और से चाटिंग कर रहा है तो आपको यह चीज़ यहाँ पर समझ में आ जाएंगे अगर आपको active now बताता है otherwise अगर आप वो जैसी यहाँ पर open करता है आपके conversation को तो आपको directly यहाँ पर option आ जाएगा कि you are both in the chart and दूसरे साइड से आपको tap to hang out on video तो इस तरीके का option है जो आपको काफे ज़दा help कर सकता है यह बताने में कि जिस conversation के साथ जिस बंदे के साथ अभी आप chatting कर रहे है वो इस time आपके साथ ही बात कर रहा है या फिर और केसी के साथ बात कर रहा है तो यहाँ पर आप तब भी आपको बता देगा you are both in the chart और दूसरे साइड के अंदर भी नहीं बता रहा है तो उसके अंदर का जो reason है वो यही है कि वो Instagram अभी update नहीं है वो जैसी update हो जाएगा उसके बाद वहाँ पर भी you are both in the chart का option आ जाएगा जिससे के दोनों ही साथ के बंदे समझ पाएंग अगर हम उसको एनेबल करते है तब यह feature काम करता है otherwise अगर यह feature enable नहीं रहेगा तो यह update काम नहीं करेगा तो इस तरीके का update है hope करता हो कि आपको सारी चीज़े समझ में आच चुकी होंगी अगर फिडिवे आपको कुछ चीज़े समझ में नहीं अगर आईए तो आप मुझ